हरिओम प्यारे दर्शकों, प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का the Knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। तो रक्षाबंधन पर 700 साल बाद पंच महाभियोग बन रहा है, भूल कर भी ना करें ये छह गलतियाँ। इस वीडियो में जानेंगे राखी बांधने का सही समय क्या है, इस समय भूल कर ना राखी बांधें, और जानेंगे महत्व क्या है, शुभ मुहूर्त के बारे में जानेंगे, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताएंगे। कब है 30 और 31 अगस्त को कब मनाया जाएगा रक्षाबंधन। तो इस साल रक्षाबंधन का त्यौहार 30 और 31 अगस्त दोनों दिन मनाया जाएगा। दरअसल रक्षाबंधन पर भद्रा के चलते त्यौहार दो तिथियों में बढ़ गया है। भद्रा काल 30 अगस्त को सुबह पूर्णिमा तिथि के साथ आरंभ हो जाएगा और रात नौ बजकर दो मिनट तक रहेगा। हालांकि रक्षाबंधन पर बन रहे कई शुभ योग त्यौहार का महत्व भी बढ़ाएंगे। 700 साल बाद पंच महाभियोग। ज्योतिष गणना के अनुसार रक्षाबंधन पर 700 साल बाद पंच महाभियोग बनने जा रहे हैं। 30 अगस्त को सूर्य, बुध, गुरु, शुक्र और शनि ग्रह पंच महाभियोग का निर्माण करने जा रहे हैं। ग्रहों की ऐसी स्थिति बुद्ध्यात्य, वासरपति और शश योग भी बनाएगी। ज्योतिषविदों का कहना है कि ऐसी शुभ दशा में राखी बांधने का शुभ फल कई गुना बढ़ जाता है। तो 30 या 31 अगस्त किस दिन राखी बांधना शुभ रहेगा? तो इस साल रक्षाबंधन का त्यौहार 30 और 31 अगस्त दोनों तिथियों पर मनाया जा सकता है। इसमें केवल भद्रा काल की अवधि का ख्याल रखते हुए भाई को राखी बांधनी होगी। अगर आप 30 अगस्त को रक्षाबंधन मनाने वाले हैं तो रात नौ बजकर दो मिनट पर भद्रा समाप्त होने के बाद ही भाई को राखी बांधें। यदि आप 31 अगस्त को रक्षाबंधन मनाने वाले हैं तो सुबह सात बजकर पाँच मिनट से पहले भाई की कलाई पर राखी बांधें। इसके बाद सावन पूर्णिमा के साथ ही रक्षाबंधन का त्यौहार भी समाप्त हो जाएगा। सबसे अच्छा मुहूर्त हिंदू पंचांग के अनुसार भाई की कलाई पर राखी बांधने पर सबसे अच्छा समय है 31 अगस्त को ब्रह्म मुहूर्त में। इस दिन सुबह सुबह चार बजकर छब्बीस मिनट से सुबह पाँच बजकर चौदह मिनट तक ब्रह्म मुहूर्त है। इसी बीच आप किसी भी समय भाई की कलाई पर राखी बांध सकती हैं। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में क्या छह गलती नहीं कर रही हैं। पहली, भद्रा काल में ना राखी बांधें, क्योंकि भद्रा काल में कभी राखी नहीं बांधनी चाहिए। इस बार रक्षाबंधन पर भद्रा काल का साया रहेगा। भद्रा काल 30 अगस्त को सुबह पूर्णिमा तिथि के साथ आरंभ होगा और रात नौ बजकर दो मिनट तक रहेगा। नंबर दूसरा, उत्तर पश्चिम दिशा। वास्तु के अनुसार भाई को भूलकर भी उत्तर पश्चिम दिशा में बैठकर राखी नहीं बांधनी चाहिए। इस दिशा में राखी बांधना अपशगुन होता है। राखी बांधते वक्त बहनों का चेहरा दक्षिण और पश्चिम दिशा की ओर होना चाहिए, जबकि भाइयों को उत्तर पूर्व की दिशा की ओर देखना चाहिए। ना बांधें ऐसी कोई राखी। बाज़ार में आजकल प्लास्टिक की राखियाँ भी बिकने लगी हैं। प्लास्टिक को केतु का पदार्थ माना गया है, इसमें से बदनामी का कारक माना जाता है। इसके अलावा भाई को टूटी फूटी या अशुभ चिन्हों वाली राखी बांधने से भी बचना चाहिए। अच्छी राखी न मिलने पर आप कलावा भी बांध सकती हैं। नंबर चार, ऐसे तोहफे ना दें। ज्योतिषों के अनुसार रक्षाबंधन पर बहन को धारदार या नुकीली चीज़ें भेंट ना करें। छुरी, कांटा, आईना और फोटो फ्रेम जैसी चीज़ें देने से बचें। बहन को रुमाल या जूते चप्पल भी गिफ्ट ना दें। ज्योतिष में बुध को बहनों का कारक माना गया है, इसलिए आप इससे जुड़ी चीज़ें दे सकते हैं। काले रंग के कपड़े। रक्षाबंधन के दिन बहनों को भूलकर भी काले रंग के वस्त्र धारण नहीं करना चाहिए। इनकी जगह लाल पीले वस्त्र पहनना शुभ होगा। खान पान। रक्षाबंधन के दिन घर में मांस, मदरा, लहसुन, प्याज जैसे तामसिक भोजन का सेवन बिल्कुल ना करें। इस दिन शुद्ध और सात्विक खाना ही खाएं। तो ये रही अहम जानकारी।